आज हम बात करने वाले 10 types of nouns के बारे में, जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगी और जिस तरीके की tips मैं आपको देने वाली हूँ, I can guarantee आप जिन्दगी में कभी nouns को पहचानने में गलती नहीं करोगे, और 9 types of nouns को कभी भूलोगे, I can challenge you that. और जो most important types of nouns होते हैं, concrete noun, abstract noun, common noun, proper noun, countable, uncountable, collective noun, यह आपको काफी जर्गे भी मिल जाएंगे, बहुत सारी books में मिल जाएंगे, साथ ही साथ में bonus आपको तीन और तरीके के nouns के बारे में भी बताने वाली इस वीडियो में, जो कि compound noun, material noun, possessive noun, जादे तर आपको नहीं teachers बताते ह होंगे नहीं आपको बुक्स में मिलेंगे, so hi guys, welcome back to the Tharket, भी वीडियो पसंद है, please like कर दो अपने दोस्तों के साथ, please share कर दो, चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत बुलना, जैसे कि पिछले वीडियो में parts of speech, इसमें मैंने आपको बताया था, उसमें मैंने आपको nouns के बारे में, detail में with examples बताया था, तो starting में हम एक brief recap ले लेते कि noun actually में होता क्या है, noun नाम दिया जाता है किसको जो लोग होते है, person होते है, जगे होती है, animal होते है, things, feeling या फिर idea, तो ये basically नाम दिया गया होता है, इन चीजों को, या फिर feelings या फिर idea को, तो उस वक्त भी मैंने आपको बताय था कि feeling idea abstract noun होते हैं, और आज हम बात करेंगे detail में one by one करके सभी ten type of nouns के बारे में, तो आएए बात करते हैं, सबसे पहले type of noun की जो की है, concrete noun, सबसे पहले आप example देखो, कि जैसे table हो गया, elephant हो गया, एक घर हो गया, या फिर एक girl हो गई, क्या आप इनको देख सकते हो, yes, तो क तो उसकी जो खुश्बू है, क्या आप उसको स्विंग सकते हो, yes, तो ऐसी जो चीजे होंगी, जिसका एक physical presence है, ठीक है, physical presence है, और आपकी जो five senses होती है, आख, ना, कान, मू, जो touch होती है feeling, ठीक है, तच कर सकते हो, देख सकते हो, smell कर सकते हो, feel कर सकते हो, और टेस्ट कर सकत हो, तो वो सारी की सारी चीजे क्या होंगी, concrete noun में count होएंगी, एक important point में आपको पहले ही बता दूँ, कि 10 type के जो noun है, आपको interconnected कहीं न कहीं दिखाई देंगे, एक एक दम straight away bifurcation आपको नहीं दिखा, कुछ ऐसे noun होंगे, जो concrete noun है, लेकिन वो किसी और noun के under भी count होंगे, कु मोटा मोटा आपको bifurcation बताएंगे, but it is not a, एक दम hard and fast rule नहीं है, कि वो दूसरे type of noun के under में वो particular material नहीं आ सकता है, तो ये चीज़े आपको throughout the video clear होते जाएंगे, कि कैसे एक जो noun है, वो दूसरे type of noun के under भी आता जाता है, वो आपको साथ साथ बताते जाओंगी, तो जैसे कि मैंने आपको example भी दे देती हूं, concrete noun के for example, there is nothing in my bag, मेरे bag में कुछ नहीं है, तो there is nothing कुछ नहीं है in my bag, bag यहाँ पर क्या है, क्या आप उसको touch कर सकते हो, yes you can touch it, क्या आप उसको देख सकते हो, yes you can touch, तो उसकी क्या है, एक physical presence है, तो ये क्या हो जाएगा, हमारा हो जाएग concrete noun, अब मैं बोलू कि I went to pick up children from school, मैं गई बच्चों को pick up करने के लिए school से, तो यहाँ पर जो बच्चे है, again वो person है, physical presence रखते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा concrete noun, again school भी, क्योंकि ये को बिल्डिंग है, वो भी हो जाएगा हमारा concrete noun, please pass the plate, जो plate रखिये, उसको please मुझे दे तो again जो plate है, उसकी भी physical presence है, तो वो भी हो जाएगी हमारी concrete noun, अब बात करते हैं, abstract noun की, जब आपका concrete noun की बारे में बात करें, abstract noun की बात करें, तो आप न, मैं आपको इनका difference भी बताते जाओंगे साथ साथ में, ताकि आपको clarity मिलते रहे, तो abstract noun basically क्या करेगा, आपकी feelings को ब hurt, आपके answer निकल रही, your heart, आपका दिल दुख रहा है, आप खुश हो, you are laughing, आपको दिमाग में कुछ idea आया है, तो वो सारी चीजे जो की idea होंगी, या फिर equality होंगी किसी की, या कोई action होगा, या कोई particular state होगा, इन सब के मैं आपका example भी दूँगी, वो जो चीजे, basically आप touch नहीं कर सकते, आप physically देख नहीं सकते, क्या, आप टच नहीं कर सकते, physically आपको वो नहीं दिख रही है, तो वो सारी चीजे, जो की होंगी, एक idea, quality होगी, किसी की, अच्छा ही हो सकती है, बुरा ही हो सकती है, ठीक है, goodness, badness, rudeness, या फिर action होगा, या फिर state होगा, for example, जैसे की quality मैंने आपको बोली, goodness हो सकती, किसी की अच्छा ही हो सकती है, kindness हो सकती, किसी का दयालूपन हो सकता है, darkness, अंधेरा अच्छा जाता है, hardness, या फिर brightness, तो ये जो qualities होती है, ये होगा, abstract noun, या फिर कोई action, जैसे की laughter, theft हो गया, चोरी होगी, कोई खुश है, कोई moment है, को कोई hatred है, तो ये आपके दिल में है, ठीक है, या फिर आप उसको, आप महसूस कर सकते हो, तो वो भी action जो होगा, वो again क्या होगा, abstract noun, कोई state है, जैसे की childhood हो गया, बचपना हो गया, boyhood हो गया, youth हो गया, slavery हो गया, यानि बंदुआ जो मज़ूर होते है, किसी का दास बन के र physically touch या देख नहीं सकते, महसूस नहीं कर सकते, वो सारे किसमें आएंगे, abstract noun में, तो अभी मैं आपको एक मोटा मोटा comparison करके बताती हूँ, कि कैसे concrete noun और abstract noun differentiate आप कर सकते हो, पर्टिकुलर sentence में अगर आपको दिये गए हैं, तो, जैसे कि ले लिजे, the animal is always hungry for love, यहाँ पे animal क् है, एक पशू है, जिसको आप देख सकते हैं, जिसकी physical presence है, तो यह हमारा हो जाएगा, concrete noun, लेकिन अगर हम यह बोलें, the animal is always hungry for love, वो हमेशा भूखा है, प्यार के लिए, for love, again यहाँ पे जो love है, यह हमारा हो जाएगा, abstract noun, hungry है, यह भी हमारा हो जाएगा, abstract noun, क्यों, क्योंक आप किसी को जाके, ममी को जाके, क्या बोलेगे, ममी मुझे, I am feeling hungry, मुझे भूख लगी है, right, you feel the love, तो यह वाले जो words होते हैं, इनको count किया जाएगा, abstract noun में, और physical वालों को count किया जाएगा, concrete noun में, similarly, students must use time prudently, students को अपना time, use करना चाहिए, prudently, मतलब भुद्धी मत्ता क के साथ में, तो students क्या हो जाएगे, हमारे concrete noun हो जाएगे, right, और time क्या हो जाएगा, यह हमारा हो जाएगा, abstract noun, right, next example, Monica hates getting late, Monica को बुरा लगता है, अगर लेट हो जाए तो, उसको बुरा होना, उसको लेट होना बुरा लगता है, तो Monica again is a person, यह हो जाएगा हमारा concrete noun, और यहा हमारा abstract noun, तो I hope मैंने आपको clarity दे दी होगी, कि concrete noun और abstract noun में कैसे differentiate करना है, और दोनों basically अलग होते क्या है, अब हम बात करेंगे, third type of noun, जो कि होगा, common noun, जैसे कि teacher, doctor, man, तो यहाँ पे, अगर आप किसी को teacher बोल रहे हो, तो teacher तो कोई भी हो सकता है, जरूरी नहीं आप कोई particular person को भी हो, तो commonly, आप जितने भी teacher है, आप किसी को भी बोलोगे teacher, it's a common thing, आप हर किसी को doctor बोलोगे, जो भी doctor है, आप किसी को भी man बोल सकते हो, तो जो हम commonly use करने वाले शब्द है, जिसको हम generally use करते हैं, कोई specific चीज के लिए, एक specific person के लिए use नहीं करते है, it is unspecific categories, unspecified, कि आप उस particular person के बारे में बात नहीं कर रहे हो, आप particular इंसान के बारे में बात नहीं कर रहे हो, उसका जो, उसका जो समू होगा, जैसे men है तो पूरे gender की बात हो रही है, teacher है तो पूरी teacher community की बात हो, पूरे teacher community में कोई भी person हो सकता है, पूरी doctors में से कोई भी हम doctor के बारे में ब ठीक है, for example, man, आप किसी को भी बोल सकते हो, कोई भी man हो सकता है, city, कोई भी city हो सकती है, country, कोई भी country हो सकती है, company भी कोई भी दिन हो सकता है, कोई भी month, तो आपको यहाँ पर कहीं पर भी specific details जो होती है, वो नहीं मिलेंगी, एक generic term यह दी गई है, तो यह हो जाएगा हमारा common noun, अब अगर हम बात करें proper noun की, तो proper noun आप देखो, अगर कोई, आपकी कोई friend है, ठीक है, जैसे की रिया, रिया आपकी friend है, तो आप अगर बोलोगे girl, वो कोई भी लड़की हो सकती, तो that will be a common noun, लेकिन अगर आप बोलो रिया, तो आप particular person के बारे में बात कर रहे हो, तो वो ह common noun है, लेकिन अगर हम उस घर का नाम, जो वहां की name plate में उसके मालिक ने लिखवाया है, कुछ नाम दिया है इसको, जैसे के शिव निवास हो गया, लोग के मित्तल निवास हो गया, तो जो भी नाम उन्होंने अपने घर को दिया है, वो होगा proper noun, तो यह क्या करेगा, specific person या first letter capital है, शिव निवास का पहला letter, दोनो capital है, और यह जो specialty है, quality है, proper noun की, यह आपको common noun में देखने को नहीं मिलेगी, वहाँ पे ऐसा कोई capitalization of first letter का कोई rule नहीं है, यह rule आपको पूरी English में स्रिफ और स्रिफ proper noun के साथ ही देखने को मिलेगी, I am talking about noun, I am not talking about other words or situations, मैं सिर्फ noun के बारे में बोल रहे हैं कि स्रिफ nouns जो होते, noun में स्रिफ proper noun में आपको यह quality देखने को मिलेगी, for example, अभी मैं आपको differentiate करके बताती हूँ, common noun और proper noun में, जैसे कि अगर हम common noun use करेंगे, तो हम बोलेंगे men, right, और अगर हम कोई particular person के बारे में, proper noun के बारे में बात कर रहे हैं, त तो city होगा, proper noun है, तो जैपूर होगा, या कोई भी city आपको जो नाम लेना है, common noun, अगर country है, तो अगर proper noun है, तो जैसे इंडिया होगा, पाकिस्तान होगा, बांगलादेश होगा, चाइना होगा, any country, US, UK, Britain, anything, ठीक है, company, कोई भी company, अगर हम बोले, कि I got a call letter from a company, I don't know कि call letter आया है, तो Google यहाँ पर proper noun है, day, common noun है, कोई भी day को आप day ही बोलोगे, लेकिन Saturday तो specific noun है, वो specific नाम दिया गया है, तो it will be a proper noun, again month common noun है, और अगर July, August, September, January, February, जो भी आप बोलोगे, वो सारे के सारे क्या होगे, proper noun, तो जैसे मैं आपको बताया था, इनका जो first letter होगा, वो quality आपको सभी nouns में, सिर्फ proper noun में ही देखने को मिलेगी, clear है, now let us talk about countable noun, simple rule है, अपनी उंगलियां देखो, अगर आप कुछ चीजे, count करना start कर सकते हो, मैं यह नहीं बोल रही हूँ, अगर millions है, तो आपकी सब जो fingers उस पर count हो जाएगा, लेकिन अगर millions भी है, तो वो आपका जो one है, वो आप start अपने fingers से कर सकते हो, तो यह आपको, जो मैं आपको तरीके बतारी है, वो आप कभी नहीं बूलने वाले हो, I can guarantee you that, simple है, अगर आपकी कोई भी चीज fingers पर count किया सकती, starting of that, तो जैसे one, two, three, four, five, तो वो क्या हो जाएगे, countable noun होंगे, उसकी qualities क्या क्या हों two है, three है, four, five है, infinite times है, तो वो plural भी तो होगा, ठीक है, तो इसका क्या, आपको quality यहाँ पर समझाई, कि आपका countable noun singular भी हो सकता है, क्योंकि वो one से start हो रहा है, और वो plural भी होगा, क्योंकि it is more than one, आगे कोई भी number तक जा सकता है, तो आपका countable noun singular और plural दोनों फर्म में आपको मिलेगा, क्योंकि यह numbers count करता है, right, count करता है numbers, तो हमेशा यह how many का answer देगा, countable noun क्या करेगा, आपके how many का answer देगा, countable noun, जब आप जो sentences बनाओगे, तो उसमें आप a few का use कर सकते हो, क्योंकि आप count कर सकते हो, या फिर many कर सकते हो, lot of कर सकते हो, या फिर some, तो इन determiners का use आप क यूज आप कर सकते हैं in case of countable noun, I hope I made the point clear, for example, a pen, an apple, या फिर four pens, या फिर there are five buildings, यहाँ पर देखो सब जगे count करने वाली चीज़े हैं, राइट, अगर मैं a, या फिर an भी बोल रही हूं, तो वो भी क्या कर रहे हैं, वो हमारे singular form को represent कर रहा है, a pen, an apple, हमारे singular form को represent कर रहा है, four pens, there are five, यहाँ पर देर आ रहाएगा, there are five buildings, I stay a few miles away, again यह जो words है, यह क्या कर रहे हैं, a few miles away, वो क्या denote कर रहे हैं कि हमारा countable noun है, ठीक है, there are many exams, there are many exams coming up, बहुत सारे exams आ रहे हैं, lot of times, she is late, वो काफी बार late होती है, तो यह सारे जो noun है, countable noun है, clear है, right, exams हो गया, times हो गया, और उसके साथ में हम कुछ words को add कर सकते हैं, जो कि बताएंगे कि these words, these are countable noun in this particular sentence, so a few, modify कर रहा है, उसको determine कर रहा है, कि miles यहां पर countable है, many क्या कर रहा है, exams को qualify कर रहा है, a lot of times क्या कर रहा है, qualify कर रहा है, I hope I made the point clear, कोई भी query है तो आप comment section में लिख देना, अब हम बात करें uncountable noun की, जो countable था, अगर हम उसको fingers पे गिन सकते हैं, uncountable noun को हम एक तराजू में तोल के बता कर सकते हैं, clear है, अगर हम fingers पे count करना शुरू कर सकते हैं, तो countable है, अगर तराजू में तोल सकते हैं, तो uncountable है, बहुत simple है, कभी नहीं बूलने वाले हैं आप इस चीज़ को, तो बता वो noun countable है कि non countable, तो बच्चे वो बहुत छोटे-छोटे crystals है, you can't sit and count them, तो हम उनको uncountable noun में, जो salt होगा, या फिर sugar होगा, इस टाइप के जो चीज़े होगी, उनको भी हम uncountable noun में ही segregate करते हैं, यह चीज़ आप ध्यान में रखना, दूसरी चीज, math nouns जो होगे, kg हो गया, लीटर हो गया, ठीक है, तो जो भी हम तोल सकते हैं, जो भी हम तोल सकते तराजु में, weighing machine पर जो हम तोल सकते हैं, वो सारे के सारे nouns क्या होगे, uncountable होगे, तो यहाँ पर क्या how much, क्योंकि या quantity जो है, वो किसमें weight में आएगी, weighing machine पर बताएगी आपको measure करना, तो how much, कितना how much का answer देगा, और जो abstract nouns होते हैं, जादा तर, वो uncountable nouns होते हैं, क्योंकि abstract noun आपने अभी देखा न, वो क्या करते हैं, आपको feelings बताते हैं, ideas बताते हैं, तो वो जो सारी चीजे होते हैं, वो uncountable nouns में count होगे, क्योंकि you cannot count them, और जैसे मैंने आपको starting में बता था, कि जो भी noun की categories हैं, वो overlap हो जाएंगी, कहीं न कहीं, आप बिल्कुल एक straight line खीचके, words को segregate नहीं कर सकते हो, कि यह particular, जैसे कि यहाँ पर आपको देख गया abstract noun, uncountable noun के under में count हो जाएगा, तो यह overlapping कहीं न कहीं आपको मिल जाएगी, तो don't get confused, कि मैं particular जो word है, वो countable noun था, लेकिन जो हम यह sentence पढ़ रहे हैं, और हमको जो question है, इसका answer यह दूसरा noun कैसे आ गया, क्योंकि abstract noun, uncountable noun भी आ सकता हो, तो depending कि आपका जो scenario है, आप पहचान सकते हो, ठीक है, दूसरा क्या है, a little, आप जब इसके sentences बनाओगे, तो a little जहाँ पर आपको दिखता है, जब आपको a little दिखता है, मतलब यह uncountable noun है, much दिखेगा, क्योंकि how much जो है, जहाँ पर much दिखेगा, a lot of और some ऐसी चीज़े हैं, जो दोनों जगे पर आप use कर सकते हो, because some और a lot of क्या है, they are neutral words, तो वो neutral determiners है, तो वो दोनों जगे पर आप use कर सकते हो, तो in that case, आपको जो उसके बाद use किया जाने वाला noun है, उसको पहचानना पड़ेगा, कि वो countable है कि uncountable है, let us see the examples, milk हो गया, love हो गया, water हो गया, again क्या है, यह वे कर सकते हैं, यह liters में आते हैं, ठीक है, love you cannot count, abstract noun है, तो यह सारे uncountable हो गया, 2 kg rice, 1 liter milk, again, आपको जो mass noun है, वो हो जाएंगे, there are 2 cups of coffee, there are again, यहापे, there are 2 cups of coffee, there are 2 cups of coffee, तो again यहापे 2 cups है, लेकिन coffee जो है, coffee क्या है, यहापे uncountable noun है, तो मैंने आपको बताया ना, अगर आप कभी confused हो जाते हो, कि जो data miners है, वो आपको confused कर देते है, तो आप जो हमारा noun है, उस पे थोड़ा सा अच्छे से ध्यान देना, कि क्या coffee को आप count कर सकते हो, नहीं, क्या sugar को count कर सकते हो, नहीं, क्या fear को count कर सकते हो, नहीं, तो in case, अगर आप data miners से confused हो जाते हो, तो in that case, आप जो noun है, उसको थोड़ा ध्यान से analyze करो, आपको पता चल जाएगा, कि यह countable है, कि uncountable है, I hope मैंने आपको, अगर आपका कोई query था, वो clear हो गया होगा यहाँ पे, अब हम compare कर लेते हैं एक बार, यहाँ पर जब दो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, कि जब हम compare करेंगे, तो आपको जो comparative वाले जो words होते हैं, comparison में जो words होते हैं, वो आपको थोड़ा सा tricky यहाँ पर लग सकते हैं, जैसे कि I have two pens, you have five pens, अगर हम इसको compare करें, तो हम कैसे बोल सकते हैं, there are more pens with you, क्योंकि मेरे पास दो pen हैं, आपके पास पाँच pen हैं, तो हम क्या बोलेंगे, there are more pens with you, लेकिन अगर हम उसको opposite बोले, यह positive sense में था, अगर हम उसको उल्टा देखे, negative sense में, negative sense में, opposite में देखे, तो क्या बोलेंगे, I have fewer pens, क्या हैं, आपके पास 5 हैं, मेरे पास 2 हैं, तो I have fewer pens, तो यह जो words है, इस पर ध्यान देना, यह क्या कर रहें, अब अगर यह हमारा कौन सा था, countable noun, हम, हमने जो example लिया था, वो था, countable noun का, ठीक है, I got 2 liters, liters of milk, and you got 2, you got 5 liters of milk, right, अभी अगर हम इसको compare करें, यह uncountable noun है, क्योंकि liters में आ गया, तो यह uncountable noun है, clear है, अब इसको compare करेंगे, तो क्या होगा, you got more milk, देखो, यहाँ पर confusion आपको पका create होगा, कि अगर madam, हम more use कर रहे हैं, countable noun में, तो हम uncountable noun में compare करने के लिए, क्या करेंगे, यहाँ पर भी आपको more ही use करना है, you got more milk with you, तो यहाँ पर यह चीज़ दोनों में same रहने वाली है, क्या है, दोनों में यहाँ पर आपको same ही रहने वाली है, ठीक है, दोनों जगे more आएगा, यहाँ पर difference कहाँ पर आएगा, difference आएगा, जब आप negative sense में opposite side में इसको compare करो, अगर यहाँ पर बोलेंगे I got lesser, हम यहाँ पर fewer नहीं बोलेंगे, यहाँ पर क्या lesser, तो यह चीज़ आपको खाली ध्यान में रखनी कि negative जब opposite side में हम comparison करेंगे, तो fewer आएगा countable में, और जब हाँ uncountable की बात करें, तो lesser आएगा negative side में, negative side क करेंगे, तो, अब बात करते हैं, collective noun की, collective noun क्या होते हैं, जैसे कि आप देखो, काफी सारे लोगों को, आप बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत सारे लोग हैं, इखटे हो गए कुछ का, कुछ, किसी भी चीज के लिए, तो आप उसको क्या बोलेंगे, for example, जब politicians आते हैं, भा बहुत सारे लोगों की जो भीड हैं, उसको क्या बोलते हैं, crowd बोलते हैं, similarly, बहुत सारे अगर elephants हैं, उनको क्या बोलेंगे, herd of elephant, मतलब, elephant के जो जुढ़ है, उसको क्या बोलेंगे, herd, तो, जो collective nouns होते हैं, वो क्या करते हैं, refer करते हैं, group को, कोई भी particular group को, और वो group लोगों का हो सकता है, animals का हो सकता है, या फिर things का भी हो सकता है, तो, ये collective, सब लोगों को, animal को, या फिर things को मिला के, उस group को एक नाम दिया जाता है, एक single नाम, ठीक है, तो, उसको क्या बोलेंगे, collective noun, for example, जैसे कि हम group of soldiers को क्या बोलते है, army बोलते है, group of keys को क्या बोलेंगे, bunch of keys बोलेंगे, ठीक है, group of shoes को क्या बोलेंगे, pair of shoes बोलेंगे, group of players को क्या बोलेंगे, team बोलेंगे, तो, जब हम groups of particular noun को अगर हम लेते हैं, तो collectively हम उसको एक नाम दे सकते हैं, जैसे कि army हो गया, bunch हो गया गुच्छा जिसको बोलता है पैर हो गया या फिर टीम हो गया ऐसे बहुत सारे कलेक्टिव नाउन्स होते हैं तो आपको बहुत इंट्रस्टिंग लगेगा आपको गूगल से लिस्ट निकालके भी आप एक बार देख सकते हैं और आपको क्वेरी आता है तो हम बात करते हैं कंपाउन नाॉन के अभी हम ने जो अभी तक के जो नाउन्स को हमने पढ़ा है यह वेरी कॉमनली यूज्ट आपको काफी जगे मिल जाएंगे बुक्स में मिल जाएंगे टीचर्स भी आपको बताते अब अब से हम जो नेक्सट नाउन्स जो पढ़ने वाले they are not very commonly taught, लेकिन commonly used है, ध्यान रखना, यह काफी common है usage में, लेकिन ज़्यादा तर्ट टीचर्स या बुक्स आपको वीडियो में भी ज़्यादा तर्ट नहीं मिलता है, तो अब हम बात करेंगे compound noun की, compound noun क्या करता है, join करता है, यह दो से ज़्यादा शब्दों को join कर देता है, जैसे दो noun को join कर देगा, एक noun, क्योंकि noun है तो एक word, उन दोनों word में से एक जो word है वो noun होना चाहिए, तो यह adjective के साथ combine हो सकता है, यह preposition के साथ combine हो सकता है, यह दूसरे noun के साथ combine हो सकता है, या फिर एक यह verb के साथ combine हो सकता है तो दो words को जब हम मिला के एक single noun बनाते है तो उसको compound noun बोलते है यह जैसे मैंने आपको combination बता दिया already कि adjective verb, preposition या फिर दूसरे noun के साथ में मिलके यह noun बनता है इसको join करने के लिए कई बार हम हाइफन यूज करते है हाइफन जो डाश होता है बीच में वो या फिर हम दो separate word ही लिख लेते है for our convenience तो इस तरीके से जो nouns को use किया जाएगा compound noun होते है for example lifestyle ठीक है यहाँ पर life एक word है style एक word है तो इनको join करके क्या बन जाएगा lifestyle, moon, light दो words है, lifestyle को join किया moon, light को join किया check-in, manage बोला था आपको hyphen के साथ, आप कर सकते है preposition के साथ, dry clean हो गया hyphen के साथ, two words जैसे full moon, high school, तो इस तरीके के जो आप words देखते हैं उनको क्या बोला जाता है compound noun, और compound noun क्यों बोला जाता है, क्योंकि वो दो शब्दों को या तो बिल्कुल combine करके, एक शब्द बनाके या तो hyphen के साथ connect करके या तो two different word को ऐसे यूज किया जाता है, कि जब आप full moon बोलेंगे, अगर आप मानलो, पूर्णीमा को represent करना चाहते हैं तो आप moon बोलोगे तो तो उसना मतलब moon आएगा लेकिन अगर पूर्णीमा जो हिंदी में जुसको बोलता है तो अगर आपको इंग्लिश में बोलना तो आपको full moon ही बोलना पड़ेगा तो in that case, आपको ये दोनों शब्दों को साथ में ही यूज करना पड़ेगा तो ये हो जाएगा हमारा compound noun अब बात करेंगे हम material noun material noun क्या होता है कि जो चीजे बनती है जैसे आटे से रोटी बनती है लोहे से डिफरेंट डिफरेंट जो भी parts of किसी गाड़ी के parts बनते है train के aircraft के बनते हैं तिक है या फिर gold से ornaments बनते है जो भी हमारी jewelry बनती है तो जो basic material होता है material जिससे कोई भी चीज बनती है उसको बोला जाते है material noun बहुत आसान है आप कभी नहीं बूल सकते हैं जो material से कोई चीज बन जाती है तो उसको material noun बोलते है जैसे कि flower हो गया iron हो गया, cotton हो गया gold हो गया तो यह सारे जो noun होंगे इस टाइप के noun इनको बोला जाएगा material noun लास्ट possessive noun possessive noun में आप काफे लोग यह सोचोगे कि माम यह possessive noun जो है यह noun कैसे हो गया, possession यह बता रहा है तो मैं आपको बताऊंगी कैसे हो गया यह सबसे पहले आप देखो यह ownership बताता है किसी चीज की ownership बताता है तो यहाँ पर क्यों यह possessive noun है main important है यह noun क्यों है कि भले ही यह demonstrate कर रहा है ownership, possession declare कर रहा है लेकिन उसके बावजूद वो person ही रहेगा मतलब अगर for example मैं मेरे पास कोई possession है, मेरे पास कोई pen है, तो मेरा ही मैं जो हूँ, वो person ही रहूंगी किसी place के बारे में हम बात कर रहे है तो वो place तो place ही रहेगा animal तो animal ही रहेगा, thing ही रहेगा तो इसी लिए possession होने के बावजूद भी जो हमारे person places thing है, वो ही noun ही रहते हैं, इसलिए इसको special category में बाटा गया है जो कि possessive noun हम बोलेंगे जैसे कि Monica's Monica's car, Monica's bag ठीक है, जैपूर हम बोलते कि वहां कि यह जो चंदेरी है वहां से आई है, जैपूर जैपूरी परिंट जिसको बोलते हैं तो जैपूर्स speciality है, जैपूर्स special food तो हम उसका possession बताते कि वहां से वहां को बलॉंग करती है यहाँ पर pen हो गया तो pens ink, where is my pens ink where is my pens cap तो pen का जो cap है, pen की जो ink है, अगर वो पूछ रहे तो ऐसे हम इनको use कर सकते है तो यहाँ आट से गाइस, thank you so much take care for yourself and bye bye